So hello everyone, this is doctor Vishal Johari और अभी आप देख रहे हो MBBS मतलब Johari MBBS. और आज अपन पढ़ने वाले हैं अपने न्यूक्लियोटाइड मेटाबॉलिज्म का एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि हमने होने वाला है gout के ऊपर। और पता है gout जो है ना, इसके ऊपर यूनिवर्सिटी में एक केस स्टडी के फॉर्म में पूरा 20 नंबर का लॉन्ग बायोकेमिस्ट्री में पूछ लिया जाता है। ना सिर्फ बायोकेमिस्ट्री या फिजियोलॉजी में भी पढ़ोगे और नेक्स्ट ईयर पैथोलॉजी में भी पढ़ोगे। तो इन शॉर्ट ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखो gout ये होता क्यों है मेनली, अगर तुम्हें छो-, छोटे से फॉर्म में अगर मैं एक्सप्लेन करूं, gout मेनली अपना होता है प्यूरिन मेटाबॉलिज्म के डिफेक्ट के कारण। अभी मैं तुम्हें यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर देता हूं थोड़ा सा। अब तुम यहाँ पे देखो gout का मतलब क्या होता है। gout के अंदर कुछ नहीं, ये अपना एक जॉइंट्स के इंफ्लामेशन की डिसीज है, जिसके अंदर अगर आप यहाँ पे पैर का अगर आप जॉइंट देखो तो उसके अंदर क्या होता है ना, यूरिक एसिड जो है सीरम के अंदर ज्यादा हो जाता है। मतलब ब्लड सीरम के अंदर अगर अपनी बॉडी में यूरिक एसिड ज्यादा हो गया तो जाहिर सी बात है फिर वो क्या होगा, कोई भी चीज अपने ब्लड में ज्यादा हो जाती है तो या तो वो यूरिन के थ्रू अपन एक्सक्रीट कर देते हैं, या फिर अगर वो जरूरत से ज्यादा ही अपनी बॉडी में बन रही है कि यूरिन एक्सक्रीशन के बाद भी उसका ब्लड के लेवल के अंदर उसका लेवल बहुत ज्यादा है, then वो फिर जो सब्सटेंस है वो जाके डिपॉजिट होने लगता है सॉफ्ट टिश्यूज में। तो अगर अपनी बॉडी के अंदर यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाता है then वो सॉफ्ट टिश्यू में जाके डिपॉजिट हो जाती है। जैसे कि आप अभी यहाँ पे पैर के जॉइंट में देख पा रहे हो, आप ये देख पा रहे हो जूम करके यहाँ पे दिखा रहे हैं, पैर के जॉइंट में ब्लू कलर से यहाँ पे यूरिक एसिड के क्रिस्टल जो डिपॉजिट हो रहा है, और इसी कंडीशन को अपन बोलते हैं gout. तो gout क्या होता है, ये अपना एक इंफ्लामेटरी अर्थराइटिस है। अर्थराइटिस मतलब जॉइंट का इंफ्लामेशन है। तो अब आपको ये चीजें समझ में आ गई कि gout जो है वो यूरिक एसिड के कारण जो है हो रहा है, यूरिक एसिड के ज्यादा बनने के कारण। अब मैं तुम्हें बताऊं यूरिक एसिड ज्यादा क्यों बनता है, अब तुम ये चीज समझो। तो क्या होता है ना, प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में अगर डिफेक्ट हो गया, प्यूरिन क्या होते हैं, एडेनिन और ग्वानिन। अब एडेनिन ग्वानिन अगर अपने बॉडी के अंदर ज्यादा बनते हैं तो जाहिर सी बात है कोई चीज ज्यादा बनेगी बॉडी के अंदर तो उसका कैटाबॉलिज्म भी होगा, उसका डिजनरेशन होगा, वो चीज टूटेंगे भी ज्यादा। तो जब अपन एडेनिन ग्वानिन का अपन जब उसको डिजनरेशन करते हैं, जब वो टूटते हैं then वो यूरिक एसिड के फॉर्म में टूट जाते हैं। तो एट the end अगर एडेनिन ग्वानिन को अपन तोड़ेंगे तो अपन मिलता है यूरिक एसिड। तो अब तुम्हें एक चीज बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि अगर प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में अगर डिफेक्ट हो जाता है तो अपना हो जाता है gout, क्योंकि अगर एडेनिन ग्वानिन ज्यादा बनेंगे तो वो ज्यादा टूटेंगे और ज्यादा टूटेंगे तो ज्यादा यूरिक एसिड बनता है। तो इसलिए मैं तुमसे ये बोलना चाह रहा हूं कि अगर तुमने मेरी प्यूरिन मेटाबॉलिज्म की वीडियो नहीं देखी ना, जिसके अंदर मैंने पूरा एक्सप्लेन करा है कि प्यूरिन का सिंथेसिस कैसे होता है, उसकी पूरी एक पाथवे होता है और प्यूरिन का डिजनरेशन कैसे होता है, इसकी पहली और दूसरी वीडियो अगर तुमने नहीं देखी तो यार ये वीडियो समझ में नहीं आने वाली। तो मेक श्योर कि तुम वो वीडियो पहले देख लो, लिंक आई बटन में दे दूंगा, दस दस मिनट की वीडियो है। अगर तुमने वो वीडियो देख रखी है तो तुम बहुत ज्यादा समझदार आदमी हो, क्योंकि ना बायोकेमिस्ट्री होती बहुत ईजी है, लेकिन ना समझ में इसलिए नहीं आती क्योंकि सारे टॉपिक एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। सीक्वेंस में देखो, जिस सीक्वेंस में मैंने प्लेलिस्ट में डे वाइज वीडियो डाली है तुम वो डे वाइज देखते जाओ। मैं तुम्हें चैलेंज दे रहा हूं, मैं तुम्हें तुम्हारी biochemistry फिंगर टिप्स पे करवा दूंगा। Then अब अपन आगे बढ़ते हैं। मैं तो यही सोच रहा हूं कि तुमने वो पढ़ के रखा है, तुम्हें बेसिक नॉलेज है। तो देखो gout मैंने आपको बताया यूरिक एसिड के कारण होता है। अगर मैं नॉर्मल कंसेंट्रेशन अगर मैं आपको बताऊं अपने gout का, नॉर्मल कंसेंट्रेशन कितना होता है सीरम यूरिक एसिड का, वो अपनी बॉडी के अंदर होता है एक मेल अडल्ट में थ्री से सेवन एमजी पर डेसीलीटर। फीमेल के अंदर इसमें एक एमजी कम होता है। बाकी एक नॉर्मल अडल्ट मेल में यूरिक एसिड सीरम के अंदर नॉर्मल कंसेंट्रेशन इसका होता है थ्री से सेवन एमजी पर डेसीलीटर। फिर अपन एक्सक्रीशन की बात करें कि डेली एक्सक्रीशन यूरिक एसिड का किडनी से कितना होता है, वो अपना होता है पांच सौ से सात सौ एमजी। तो ये डायरेक्ट न्यूमेरिकल चीजें हैं यार, ये क्या होता है ना एमसीक्यू वगैरह में पूछ लिया जाता है, तो तुम्हें याद कर लेना। Then अपन आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले अपन आते हैं symptom में कि भैया symptom क्या होते हैं gout के। तो जाहिर सी बात है अब क्या होगा, ज्वाइंट में अगर यूरिक एसिड का डिपोजिशन हो जाएगा तो ज्वाइंट जो है स्वेलन हो जाएंगे, ज्वाइंट के अंदर सूजन आ जाएगी, ज्वाइंट के अंदर लाल कलर के दिखेंगे और पेन होने लगेगा ज्वाइंट्स में बहुत ज्यादा। और अगर क्या होगा ना, नॉड्यूल्स भी बन जाती है अंडर स्किन, आप देख पा रहे हो इस तरीके से स्किन के नीचे इस तरीके से नॉड्यूल फॉर्मेशन हो जाता है और ज्वाइंट जो है ना गर्म होते हैं, वार्म ज्वाइंट अपने हो जाते हैं। तो ये अपने चार मेन symptom है gout के। और ओल्ड एज के जो लोग रहते हैं वो मेनली gout से इफेक्टेड होते हैं। तो ये अपने symptom हो गए। Then फिर अपन आते हैं कि सर ये मेनली gout होता क्यों है, तो मैं पहले इसकी ना नॉर्मल फिजियोलॉजी बता देता हूं। तो याद रखना जो अपना यूरिक एसिड जो रहता है ना, इसका ज्यादा सोल्यूबल फॉर्म पता है क्या है, उसका ज्यादा सोल्यूबल फॉर्म अपना होता है मोनोसोडियम यूरेट। जो मोनोसोडियम यूरेट जो रहता है ना, ये बहुत ज्यादा सोल्यूबल फॉर्म होता है। अब जाहिर सी बात है अगर ज्यादा सोल्यूबल है तो ब्लड के सीरम में ज्यादा अच्छे से डिसॉल्व हो जाएगा, ज्यादा अच्छे से डिसॉल्व हो गया तो उसका ट्रांसपोर्ट ज्यादा अच्छे से हो पाएगा। तो मैंने ऊपर लिख भी रखा है, at the physiological pH uric acid is found in a more soluble form, उसको हम बोलते हैं सोडियम यूरेट। मैंने आपको बताया सोडियम यूरेट ज्यादा सोल्यूबल फॉर्म है और नॉर्मल पीएच में यही स्टेट में बनता है। अब होता क्या है मैं तुम्हें एक्सप्लेन करता हूं। अब क्या होता है ना, सोडियम यूरेट क्या है, ज्यादा सोल्यूबल है, तो वो क्या करता है सॉफ्ट टिश्यू में जाके डिपॉजिट हो जाता है, सॉफ्ट टिश्यू में जाके, जिसके कारण ज्वाइंट में जो है अर्थराइटिस हो जाता है, इंफ्लामेशन हो जाता है। और जब अपना सोडियम यूरेट जब डिपॉजिट होता है ना, तो उस चीज को अपन बोलने लगते हैं टोफाई, तो उसको अपन टोफाई बोलते हैं। ये नॉर्मल सी चीज है जो मैं तुम्हें बता रहा हूं, तो तुम इसकी फिजियोलॉजी समझ गए होंगे कि किस तरीके से जो है अपना नॉर्मल पीएच में यूरिक एसिड किस फॉर्म में रहता है। Then अब अपन आते हैं कि भैया ये कितने प्रकार का होता है, मतलब अपना जो gout है कितने टाइप्स का होता है। तो मेनली अगर मैं आपको बताऊं, gout अपने होते हैं दो तरीके के, एक प्राइमरी gout, दूसरा अपना होता है सेकेंडरी gout. तो इन दोनों में डिफरेंस अगर मैं करके बताऊं, देखो प्राइमरी gout क्यों होता है, अपने प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में डिफेक्ट के कारण अपना होता है प्राइमरी gout. मतलब प्राइमरी, इसका रीजन क्या है, इसका प्राइमरी रीजन अपना होता है एंजाइम्स। आपको पता है अपना प्यूरिन को बनाने में अपने बहुत सारे एंजाइम लगते हैं, जैसे कि अपना PRP synthase, PRP glutamyl amido transferase enzyme. और जब अपन प्यूरिन मेटाबॉलिज्म को तोड़ते हैं देन उस कंडीशन में एक एंजाइम जो है अगर उसकी डेफिशिएंसी हो जाए, जिसे अपन बोलते हैं एचजीपीआरटी डेफिशिएंसी अगर हो गई उस एंजाइम की, तब भी अपना क्या होगा ना, जो यूरिक, जो प्यूरिन का मेटाबॉलिज्म है वो ज्यादा टूटेगा। तो ये सारी चीजें ना ऐसे समझ में नहीं आएंगी अभी, मैं जब तुम्हें फ्लो चार्ट में समझाऊंगा ना तो तुम्हें समझ में आ जाएंगे। अभी तुम इतना सा बस याद कर लो कि प्राइमरी gout का मतलब क्या होता है, जब प्यूरिन मेटाबॉलिज्म के अंदर एंजाइम का डिफेक्ट होगा, या तो एंजाइम कम हो जाएंगे या फिर एंजाइम ज्यादा काम करने लगेंगे, ज्यादा हो जाएंगे, तब अपना प्यूरिन मेटाबॉलिज्म में डिफेक्ट हो जाता है। सेकेंडरी gout का मतलब होता है अगर किसी और डिसीज के कारण अपना यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन बॉडी में बढ़ रहा है, देन उसको अपन बोलते हैं सेकेंडरी gout. मतलब मेनली प्यूरिन का मेटाबॉलिज्म सही है, लेकिन कोई और डिसीज यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हैं, जैसे कि अपना ल्यूकेमिया, पॉलीसाइथेमिया, लिम्फोमा, अगर अपन को लग गई, ट्रॉमा हो गया सॉफ्ट टिश्यू में तो ट्रॉमा, और स्टारवेशन अगर तुम रख रहे हो सोलह सोमवार के व्रत, उस कंडीशन में भी यूरिक एसिड का सिंथेसिस जो है वो बढ़ जाता है। तो देखो ये सेकेंडरी gout के जितने भी नाम है ना, ये डायरेक्ट बुक से मैंने लिए हैं और उसके ऊपर एमसीक्यू मेरी खुद की जबलपुर यूनिवर्सिटी में फर्स्ट ईयर में आया था, तो ये एमसीक्यू से पूछ ले जाते हैं, तो तुम ये सारे नाम अच्छे से याद कर लेना। बात अपन कह रहे हैं प्राइमरी gout पे, देखो वो मैं तुम्हें अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं, क्योंकि उसका फ्लो चार्ट जो है ना तुम्हें प्राइमरी gout का वो क्यों हो रहा है, वो पूरा फ्लो चार्ट यूनिवर्सिटी में अगर ये बीस नंबर में आया तो तुम्हें बनाना पड़ेगा। तो ये इसका पूरा फ्लो चार्ट है। और देखो इसको तुम रट नहीं सकते क्योंकि बायोकेमिस्ट्री में यार बहुत सारे फ्लो चार्ट होते हैं, और ये जो फ्लो चार्ट है ना ये प्रॉपर तीन चार फ्लो चार्ट का मिक्सअप है, तो उसको रट नहीं पाओगे। मैं तुम्हें एक ट्रिक बताता हूँ समझने की, और उससे तुम उसको फिर याद भी कर लोगे। तो देखो तुम, मैं ना तुम्हें जूम करता हूँ इतना, तो मेरे हिसाब से इतना प्रॉपर तुम्हें क्लियरली विजिबल हो रहा होगा, तो ठीक है, थोड़ा ऊपर की तरफ हो गया, तो अब तुम्हें ये पूरा क्लियरली विजिबल होगा। तो सबसे पहले अपन आ जाते हैं, सबसे पहले प्यूरिन का मेटाबॉलिज्म में एक चीज होती है बनना, मतलब सिंथेसिस। तो आपको पता है प्यूरिन किससे बनते हैं, एडेनिन ग्वानिन किससे बनते हैं? बिल्कुल सही जवाब, एडेनिन ग्वानिन अपने बनते हैं राइबोस फाइव फॉस्फेट से। तो सबसे पहले राइबोस फाइव फॉस्फेट से अपन क्या करते थे, आइनोसिन मोनोफॉस्फेट बना लेते थे। ये सारी चीजें अपन पढ़ चुके हैं मेरी पहली वीडियो में, तो तुम्हें अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं एक बार और। तो यहां से यहां तक क्या है, ये अपना प्यूरिन जो होते हैं ना, प्यूरिन का सिंथेसिस है, ठीक है।
तो अपन ने क्या करा, राइबोस फाइव फॉस्फेट से आइनोसिन मोनोफॉस्फेट बना लिया। देन ये फिर आइनोसिन मोनोफॉस्फेट जो है वो अपना क्या बना देते, वो अपना बना देते जीएमपी, मतलब कि ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट और आइनोसिन मोनोफॉस्फेट जो अपना मेन एम गोल था, ठीक है। और उसके बाद अपन क्या करते थे, जो अपना आइनोसिन मोनोफॉस्फेट जो है अगर वो बॉडी में ज्यादा बन गया तो उसका फिर अपन डिजनरेशन करवा लेते थे और अल्टीमेटली डिजनरेशन से अपन को मिलता था यूरिक एसिड। तो आपके यहाँ पे यूरिक एसिड मिलता था। तो यहां से यहां तक क्या है, प्यूरिन सिंथेसिस है, और यहां से यहां तक जो है प्यूरिन का अपन पूरा कैटाबॉलिज्म है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको इसको अगर याद करना है फ्लो चार्ट को तो पहले तुम चीजें समझो। इसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट इसका सिंथेसिस, दूसरा पार्ट इसका कैटाबॉलिज्म और तीसरा पार्ट अपना होता है राइबोस फाइव फॉस्फेट का बनना। अब जाहिर सी बात है अपन प्यूरिन राइबोस फाइव फॉस्फेट से बना रहे हैं तो राइबोस फाइव फॉस्फेट भी तो बना होगा ना बॉडी में कहीं से, यही तो क्वेश्चन आना चाहिए माइंड में। तो यार राइबोस फाइव फॉस्फेट जो है वो अपने कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म से मिलता है। मैंने आपको अपने एचएमपी शंट की वीडियो में बताया था कि एचएमपी शंट की वीडियो में अपना इंटरमीडिएट जो है राइबोस फाइव फॉस्फेट होता था। तो इसका जो तीसरा सेगमेंट जो है वो अपना ये राइबोस फाइव फॉस्फेट वाला सेगमेंट होगा। मैं अब इसे तुम्हें बताऊंगा। तो मैंने इसको तीन सेगमेंट में डिवाइड करा था। अब देखो तुम्हें याद कैसे करना है। अब तुम्हें ना ये याद करना है कि हर सेगमेंट में एक या दो एंजाइम होंगे जिसके कारण अपना यूरिक एसिड हो रहा है। तो तुम पहले देखो राइबोस फाइव फॉस्फेट जो है वो अपना सबसे पहले क्या बनता था, अगर हमको प्यूरिन बनाना है तो वो अपना बनता था पीआरपी। और पीआरपी को बनाने के लिए अपने यहाँ पे एक एंजाइम होता है, इसे हम बोलते हैं पीआरपी सिंथेस। अब बिल्कुल लॉजिकल सी बात है, अगर पीआरपी सिंथेस एंजाइम जो है इसका फंक्शन अगर बॉडी में बन गया है, जरूरत से ज्यादा अगर पीआरपी सिंथेस अपनी बॉडी में काम कर रहा है तो क्या होगा, अपना ज्यादा पीआरपी बनेगा, ज्यादा पीआरपी बनेगा तो ज्यादा आइनोसिन मोनोफॉस्फेट बनेगा और ज्यादा आइनोसिन मोनोफॉस्फेट फिर यूरिक एसिड में भी ज्यादा टूटेगा। तो ये बिल्कुल ना फ्लो चार्ट वाला काम है। अगर ये चीज ज्यादा होगी तो सीक्वेंस से सारी चीज ज्यादा होंगी। और जो अपना पीआरपी सिंथेस जो है ये पूरी स्टेप को रेगुलेट भी करता था। अगर इसका फीडबैक रेगुलेशन किसी तरीके से खराब हो जाता है, डिफेक्ट हो जाता है, तो अपनी पूरी साइकिल ज्यादा हो जाएगी। सबसे पहला एंजाइम अपना रहता है पीआरपी सिंथेस जो कि यूरिक एसिड बनवाता है। फिर इसकी दूसरी स्टेप में एक और एंजाइम रहता है, इसको हम बोल देते हैं पीआरपी ग्लूटामाइल अमीडो ट्रांसफरेज एंजाइम। अगर ये वाला एंजाइम की भी एक्टिविटी ज्यादा हो जाएगी तो चेन रिएक्शन के थ्रू सारी चीज ज्यादा होने लगेंगी। तो तुम इतना याद कर लो कि प्यूरिन सिंथेसिस में अगर ये दो एंजाइम ज्यादा काम करेंगे तो अपना यूरिक एसिड बनने लगेगा। देन अपना जाते हैं डिजनरेशन में। तो मैंने आपको बताया था आइनोसिन मोनोफॉस्फेट, इसकी डिजनरेशन वाली वीडियो में जो कि अपनी दूसरी वीडियो थी, आइनोसिन मोनोफॉस्फेट अपना बनता है हाइपोजेंथिन, हाइपोजेंथिन अपना बनता है जेंथिन, और जेंथिन अपना बनता था यूरिक एसिड। ये पूरा सीक्वेंस में काम होता था। और हाइपोजेंथिन को जेंथिन में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक एंजाइम लगता है जिसे अपन बोल देते हैं जेंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम। तो जेंथिन ऑक्सीडेज जो है ये क्या करता है, हाइपोजेंथिन को जेंथिन में कन्वर्ट करता था और जेंथिन को यूरिक एसिड में कन्वर्ट करता था। यही एक मेन की एंजाइम है जिससे ट्रीटमेंट होगा, इसलिए मैंने तुम्हें बता दिया। अब देखो यहाँ पे एक और चीज तुम अच्छी तरीके से समझ लो।
अपन अभी कर क्या रहे हैं, अपन पढ़ रहे हैं प्यूरिन का मेटाबॉलिज्म, और अपने सेल में ना पहले से भी कुछ प्यूरिन होते हैं, एडेनिन ग्वानिन पहले से भी अपने सेल में बने हुए रहते हैं। तो यहाँ पे अगर अपना फ्री ग्वानिन है और हाइपोजैंथिन है तो अपन पहले क्या करते थे, एक एंजाइम होता है जिसे अपन बोलते हैं हाइपोजैंथिन, यहाँ पे लिखा भी है, शॉर्ट फॉर्म लिखा है, फुल फॉर्म बता रहा हूं, हाइपोजैंथिन फोस्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम। इसको मैं अभी नोट्स में भी पढ़वा दूंगा एक बार और। तो ये अपना hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase enzyme करता क्या था, अपने ग्वानिन और हाइपोजैंथिन को, या तो ग्वानिन है तो जीएमपी में कन्वर्ट करता था और हाइपोजैंथिन है तो उसे आइनोसिन में कन्वर्ट कर देता था। अब यहां पे तुम इस बात को समझो, अगर ये वाले एंजाइम की एक्टिविटी कम हो गई, जाहिर सी बात है, इस अगर इस एंजाइम की एक्टिविटी कम हो गई तो ग्वानिन जीएमपी में, ग्वानिन मोनोफॉस्फेट में कम कन्वर्ट होगा। अगर ये कम कन्वर्ट होगा तो अपने ग्वानिन का लेवल ब्लड के अंदर बढ़ जाएगा, और ग्वानिन क्या है अपना प्यूरिन, अगर प्यूरिन ज्यादा है ब्लड में तो वो ज्यादा टूटेगा, मैंने आपको बोला ही था। तो क्या होता है ना, ग्वानिन जो है हाइपोजैंथिन में कन्वर्ट हो जाता है और यहां से फिर से अपनी यूरिक एसिड की जो कहानी जो है, प्रेम कथा जो है वो चालू हो जाती है। तो इन शॉर्ट अगर मैं बताऊं तो अपने प्यूरिन सिंथेसिस वाले पार्ट में दो एंजाइम के ज्यादा एक्टिविटी के कारण और डिजनरेशन में अगर इस एंजाइम, ये वाला एंजाइम अगर कम काम करे तो इसके कारण अपन को जो है यूरिक एसिड का लेवल बढ़ जाता है बॉडी में। और तुम देखो ऐसे ही याद कर पाओगे, रट नहीं पाओगे इसको, तो मैं तुम्हें समझा दिया। देन फिर अपन आ जाते हैं अपने लास्ट सेगमेंट पे, जो कि अपना है एचएमपी शंट वाला पार्ट। तो मैंने आपको बताया कि प्यूरिन बनेगा राइबोस फाइव फॉस्फेट से, और राइबोस फाइव फॉस्फेट कैसे बना, ये अपना बनता है एचएमपी शंट से। अब एचएमपी शंट क्या होता है मैं आपको बताता हूं। मेनली ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज क्या बनता है, दो मॉलिक्यूल ऑफ पायरुविक एसिड, और उसकी पहली स्टेप जहां पे क्या होता था, ग्लूकोज को अपन कन्वर्ट करते थे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में। देन यही ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट अपना एचएमपी शंट में जाता था और अपन को देता था राइबोस फाइव फॉस्फेट में। तो इस तरीके से अपना बनता था राइबोस फाइव फॉस्फेट। बट अब तुम यहाँ पे एक और चीज देखो, ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट है ना, इसको अपन वापस ग्लूकोज में भी कन्वर्ट कर सकते थे। कैसे? With the help of glucose six phosphatase enzyme. यहाँ पर तुम नोट्स में ठीक कर लेना, ये फॉस्फेटेज है, यहाँ पे ए एस ई होगा। तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम के कारण अपन ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट कर लेते। अगर ये वाला एंजाइम जो है, मैं पूरा क्लियर करता हूं दिखाने के लिए, अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट एंजाइम की एक्टिविटी अगर कम हो जाएगी तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट ग्लूकोज में कन्वर्ट नहीं होगा, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट अगर इसमें कन्वर्ट नहीं होगा ग्लूकोज में, तो ये देखो रास्ते वाली बात है ना, अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को ग्लूकोज में जाने का रास्ता मिल गया तो चला जाएगा, अगर उसको रास्ता नहीं मिला तो कहीं ना कहीं तो वो जाएगा ना, मतलब वही गंदी संगति में चला जाएगा। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट वो क्या बन जाएगा, राइबोस फाइव फॉस्फेट, और राइबोस फाइव फॉस्फेट अगर ज्यादा है तो ज्यादा यूरिक एसिड बनेगा। तो एचएमपी शंट का ये वाला जो एंजाइम जो होता है ना, glucose six phosphatase enzyme, HMP shunt का भी एंजाइम नहीं है, मैं याद करने के लिए तुम्हें ऐसा बताया है। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम अगर ये ज्यादा है, अगर सॉरी अगर इसकी एक्टिविटी अगर कम होगी तो अपना राइबोस फाइव फॉस्फेट ज्यादा बनेगा और फिर अपना यूरिक एसिड ज्यादा बनने लगता है। उसके अलावा एचएमपी शंट को एक एंजाइम और रेगुलेट करता है जिससे अपन बोलते हैं ग्लूटाथियोन रिडक्टेज एंजाइम। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर तुम कभी भी फ्लो चार्ट बनाओ gout का तो इस तरीके से ही बनाना। तो इन शॉर्ट मैंने तुम्हें पूरा एक्सप्लेन कर दिया, मैं तुम्हें दिखा भी देता हूँ पूरा, थोड़ा लॉन्ग करके। तो पूरा अपना gout का फ्लो चार्ट है, आपको ऐसे ही इसको यूनिवर्सिटी में बीस नंबर में बना के आना है तो ही आपको मार्क्स मिलेंगे, वरना नहीं मिलेंगे। याद करने का तरीका क्या था, यहां से यहां तक सिंथेसिस था, यहां से यहां तक डिजनरेशन था, और ये एचएमपी शंट वाला अपना पार्ट था। तुम उसको तीन सेगमेंट में करके याद कर लो। यहाँ के दो एंजाइम की ज्यादा एक्टिविटी के कारण, यहाँ की एक एंजाइम की कम एक्टिविटी के कारण, और इस एंजाइम की भी कम एक्टिविटी के कारण ये यूरिक एसिड ज्यादा हो रहा था। तो मैंने तुम्हें याद करने की बता दी ट्रिक। अब बात आती है तुम्हारे पास आ गया भैया पेशेंट, अब तुम ट्रीटमेंट कैसे करोगे उसका। अब देखो ट्रीटमेंट के लिए अब तुम यहाँ पे समझो यार, अगर मैं तुम्हें डायरेक्ट देखो ना, मैं तुम्हें एक चीज बोलूं ना, वो झोला छाप डॉक्टर मत बनो, तो डायरेक्ट याद कर लेते हैं भाई, सबको पता है gout का ट्रीटमेंट क्या होता है, ड्रग ऑफ चॉइस उसकी है एलोप्यूरिनॉल। तो क्या होगा, तुम एलोप्यूरिनॉल दे दोगे और पेशेंट तुम फिर अगर मान लो ठीक नहीं हुआ, एलोप्यूरिनॉल काम नहीं करा उस पेशेंट, फिर तुम क्या करोगे? तो झोला छाप डॉक्टर मत बनो, पूरी फिजियोलॉजी वगैरह सब समझा करो। अब देखो एलोप्यूरिनॉल एक ड्रग है, वो क्या करती है, वो अपना ज़ैंथिन ऑक्सीडेज एंजाइम को कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट कर लेती है। और अगर वो ज़ैंथिन ऑक्सीडेज को कॉम्पिटिटिवली इनहिबिट कर देगी, मतलब ज़ैंथिन ऑक्सीडेज काम नहीं करेगा, तो क्या होगा, तो कभी अपना हाइपोज़ैंथिन ज़ैंथिन में कन्वर्ट ही नहीं होगा, और ना ज़ैंथिन अपना यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो पाएगा, क्योंकि ये वाला एंजाइम अपने इनहिबिट कर दिया। तो इसलिए एलोप्यूरिनॉल इसका ड्रग ऑफ चॉइस है, क्योंकि ये अपने मेन एंजाइम को ही इनहिबिट कर देता है। उसके अलावा gout है क्या, ये अपना इन्फ्लामेशन की डिसीज है, तो यहाँ पे एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग अपन दे देते हैं, अपन जो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स अपन इसके अंदर दे सकते हैं। उसके अलावा पूरी कहानी हो क्यों रही है, पूरी कहानी अपनी हो रही है यूरिक एसिड के कारण। अब किडनी है, अब किडनी से भी क्या होता है, यूरिक एसिड का अपन रीअब्सॉर्ब करवाते हैं। तो एक ऐसी अपनी मेडिसिन होती है, इसका नाम होता है यूरिकोसुरिक एंजाइम। ये यूरिकोसुरिक ड्रग्स क्या होती हैं, ये क्या करती हैं, ये अपने किडनी से यूरिक एसिड का रीअब्जॉर्प्शन कम करवा लेती है, जिससे क्या होता है ना, यूरिक एसिड का लेवल कम हो जाता है। मैं दिखा भी देता हूं, बट अल्टीमेटली मेन काम ड्रग ऑफ चॉइस तो अपनी एलोप्यूरिनॉल ही है। तो ये इसका लिखा है पूरा ट्रीटमेंट। और नेक्स्ट टॉपिक अपना है लेशनियान के ऊपर, तो नेक्स्ट टॉपिक के लिए सब्सक्राइब कर लेना। तो पहला Treatment एलोप्यूरिनॉल, मैंने तो डिटेल में नहीं लिखा, ये शॉर्ट नोट्स है इसलिए मैं बहुत कम लिखता हूँ ताकि ज्यादा, अगर मैं पूरा लिख दूंगा तो बुक ही बन जाएगी ना। तो एलोप्यूरिनॉल दे सकते हैं। फिर अपना यूरिकोसुरिक ड्रग्स होती हैं जो कि एब्जॉर्प्शन कम करवा लेती हैं यूरिक एसिड का। फिर इन ड्रग्स के अलावा पेशेंट को अपन ये बोल सकते हैं कि भैया तुम दारू वारू कम पियो, क्योंकि वो भी उसके अंदर भी प्यूरिन इंटेक ज्यादा होता है, तो अल्कोहल का इंटेक, प्यूरिन खाने वाला इंटेक अपन कम करवा देंगे। देन एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग जो होती है कोल्चिसिन, वो दे देंगे। अगर कोल्चिसिन काम नहीं कर रही तो दूसरी एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग दे देंगे, जैसे कि अपनी कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, और भी एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स होती हैं। तो ये अपना हो जाता है gout का treatment. अब दवाई तुम बोलोगे सर कितने दिन देनी है, कितना एमजी देना है, ये चीज जो है तुम अपने सेकेंड ईयर में पढ़ोगे फार्मेसी में। तो gout ना तुम बहुत बार पढ़ने वाले हो, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में, सेकेंड ईयर में, तो इसका बेस जो है ये अच्छे से कंप्लीट कर लेना। देन अब बात आती है सर उसको यूनिवर्सिटी में 20 नंबर में कैसे लिखना है। तो ये जो सारे नोट्स है ना, ये मेरे नोट्स का नाम है बायोकेमिस्ट्री 7 डे। इन नोट्स के जरिए आप मात्र 7 दिन में पूरा अपना बायोकेमिस्ट्री खत्म कर सकते हो। और इस नोट्स का लिंक ना मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मात्र नेक्स्ट वीक ये जो है मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगा। तो यार तुम लोग ना मजदूर लोग नहीं हो, नोट मेरी वीडियो देख रहे हो, नोट्स बना रहे हो, इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो यार? बने बनाए प्रिंटेड नोट्स मिल जाएंगे तो तुम्हारा काम कितना इजी हो जाएगा। तो पहले gout की हेडिंग डालना, देन फिर नॉर्मल कंसंट्रेशन जो मैंने तुम्हें मेरे पीपीटी में बताया था वो भी तुम लिख सकते हो, थोड़ा सा अपने हिसाब से ना बड़ा कर लिया करो चीजों को। देन फिर पूरा एक फ्लो चार्ट बनाना, ये पूरा फ्लो चार्ट तुम एक पेज में बनाना तो तुम्हारे एक में ऐसे भर जाएंगे। देन फिर तुम्हें लिखना है प्राइमरी gout. प्राइमरी gout की डेफिनेशन लिखो, प्राइमरी gout कौन से एंजाइम्स के कारण होता है वो तुम्हें फ्लो चार्ट के जरिए याद हो जाएंगे, तो तुम वो लिख देना किस एंजाइम से क्या बन रहा है, किस तरीके से वो इनिबिट हो रहा है। अगर तुम्हें फ्लो चार्ट पता है तो तुम लिख भी पाओगे, और प्राइमरी gout में ही तुम आराम से 2 पेज भर सकते हो। फिर तुम सेकेंडरी gout लिख देना और सारे कॉजेज लिख देना। उसके अलावा तुम treatment लिख देना, treatment भी आराम से एक्सप्लेन करते हुए लिखो तुम। मैंने कहा शॉर्ट फॉर्म शॉर्ट नोट्स में लिखे हैं, लेकिन तुम पूरा एक्सप्लेन करो, उसमें 4 पेज भर जाएंगे। अगर तुम्हें लेंथ थोड़ी बढ़ानी है अपने क्वेश्चन की तो तुम symptom भी लिख सकते हो, जो मैंने पीपीटी में दिखाए थे उसको अच्छे से इलेबरेट करके डिटेल में लिख देना। तुम इसको आराम से ना 5 से 6 पेज में लिख सकते हो मेरे नोट्स के जरिए। बस तुम्हें ना, मैंने ना तुम्हें मेन मेन हेडिंग बता दी कि एग्जामिनर क्या चाहता है, वो डेफिनेशन, फ्लो चार्ट, gout के टाइप्स, gout का treatment और symptom, ये सारी चीजें जो है एग्जामिनर को चाहिए। अगर तुमने ये लिख दिया तो पूरे में से पूरे मार्क्स मिल भी सकते हैं। बस तुम्हें ना बस साफ तरीके से पूरा क्लियर तुम लिखो। तो वीडियो से हेल्प हुई तो वीडियो को लाइक करना। नेक्स्ट वीडियो लेस्ली हान की होने वाली है, तो उस वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लो। Thanks for watching and keep learning.